हम सब लोगों को उसी ताड़ान का अर्थ जो इनों ने बताया है उसी ताड़ान का अर्थ हम लोगों को भी लागू करते हुए कहना है कि सामन्ती, मनूवादी और चुटियाधारी ये सब ताड़ान के अधिकारी सीव लिंग में भरोसा है Hauptman having perception BOElly semaine इसमें इसमें तकलीप कहा है कि हम कह रहे है कि में ब्रह्मा पृष्म महेज को इस ओर नई मानता तु नहीं मानता यार जबरश्ति मनेवाद होगे क्या ये जो डूयल मांवने एजंडा है ना कि बुद्ध भी रखे रहेंगे सजाने के लिए कि हम बॉद्धिष्ट हो गए अब अगल में देवी देवता भी चलते रहेंगे तो यह जो पॉपलर पॉलिक्स वाला एजंडा इसको खतम कर दीजिए बहुजा नेक्ता के कारकमों में अगर जा रहे हो और त जाती की महापरुस की जैनती है तम मेरी भुजाय फड़फडाने लगी क्या औरे कहीं जैनती नहीं मन रही है तो तुम बहुजा नेक्ता के दुश्मन हो ओभी सी तो मुर्थ था तो जो होस्यार थे जो तीस साल पहले बाबाक साब को समझ गए थे वो खटीक में जैनती काड़ काड़ दो अंते जी का बेहत सुक्रिया की इस शांदार आयोजन में मुझ ऐसे सामानी व्यक्ती को बोलने का मौका दिया और इस बात के लिए सुक्रिया की पश्चिम उत्तर प्रदेश में माना जाता है कि विचार धारा तैयार नहीं हो सकती आपने पश्च में ये बोल रहा हूं ये धन सिंग कोतवाल की क्रांती की धरती है जिस मेरट में बोल रहा हूं ये माता दीन भंगी की क्रांती की धरती है अभी मेरे बड़े भाई रतनलाल जी बोल रहे थे तो मुझे भी इत्यास की बात याद आ गई कि जहां पर बोल रहा हूं यहीं उस इत्यास को जानना चाहिए, यह मायदान इस बात का गवा है, कि हमारे इत्यास को दवाने की कोशिस की गई, तुम्हारा सिवाजी महान कैसे? तो उनके साथ एक जोड़ दिया गया कि दादाजी कोण देओ की बज़े से महाँ जबकि दादाजी कोण देओ का सिवाजी के जीवन में कोई योगदान नहीं तुम्हारा चंद्रुगप्त मौरे महान कैसे तो जोड़ दिया एक चाड़क के नाम का करेक्टर वो बताते हैं कि बिद्वाब ब्रामणी के गर्ब سے हुआ था जन में किती थी नहीं पड़ता बिद्वाब ब्रामणी के गर्ब से हुआ था ये पता है इसलिए इतियास को चुस्त दुरुस्त करने की ज़रुर्वत है और साथ ही साथ ये मेरट वो धर्ती है जहां कभी सर छोटू राम की विचारधारा की वज़े से चौधिरी चरण सिंग और भारती किसान यूनियन के लोगों ने कभी नफरतवादी राजनीती को इसारों में समझियेगा नफरतवादी एजेंडे को यहाँ पनपने नहीं दिया था लेकिन नफरत वादियों ने एक जूटा बहुजनों की बीच में दंगा करवा करके उस यूनिटी को छीनने की कोसिस की किसान अंदोलन में काफी हद तक वो दूरियां कम हुई है यहाँ से सबत लेकर के जाईए कि उन नफरत वारतियों को पश्चे मुत्तर प्रदेश से उखाड फेकेंगे इतना तो कम से कम कर सकते हैं यह बात बिल्कुल सही है कि हम लोग इन मंचों से यह नहीं तै कर सकते कि किसकी सरकार बनेगी किसकी नहीं बनेगी लेकिन इन मंचों से यह तो तै कर सकते हैं कि हमारे मुद्धों के आधार पर बनेगी हमारी विचारधारा के आधार पर बनेगी हम पार्टियां तै नहीं करते लेकिन यह तो तै कर सकते हैं कि संसद में जाने वाला व्यक्ति अंबेट कर वादी होगा संसद में पहुचने वाला व्यक्ति समिधान वादी होगा ये तो त्या किया जा सकता है अब छोटे-छोटे अन्रोद कर लेता हूँ क्योंकि समय बहुत कम है छोटे-छोटे अन्रोदों के साथ बात खतम करूँगा कोई बात नहीं करूँगा ये परिवर्तन वो परिवर्तन यहां करांती कर दो छोटे-छोटे अन्रोद करता हूँ आप बहुचन समाज के लोगों से बहुचन यूनिटी एक बिसा है जितने भी कारकम हो रहे हैं मुझे इनके पीछे प्रश्ट भूमी में वज़े लगती है बहुचन एकता तो मैं इसी बहुचन एकता पर बात करूँगा कि आएगी कैसे अगर इन मंचों से इस बात को इस तोर पर समझेगा कि एक बहुचन बोल रहा है अगर किसी और दिसा में लेगा है तो फिर आप आलोचना करते रहेंगे अगर बहुचन एकता हम चाहते हैं तो जो चाहते हैं उनके लिए बता रहा हूँ ये फॉर्मूला कि अगर बहुचन एकता हम चाहते हैं तो हमें इन मंचों पर सिर्दियाल चौरसिया को भी याद करना पड़ेगा, हमें इन मंचों पर संत्रामबिये प्रजापती को भी याद करना पड़ेगा, हमें इन मंचों पर करपूरी ठाकुर को भी याद करना पड़ेगा, और अगर बाबा सहब को इसलिए याद कर रहे है कि उन्होंने 22 प्रतिक ज्याएं दिलवाई थी तो समराट असोक का कोई उगदान नहीं था क्या क्यों हमारे नारों में समराट असोक नहीं आते हैं इस बात को बड़े दिल करके सोचिएगा जिस तरीके से किसी भी जाती का ब्यक्ति मंच में तलासता है चुनाओ के समय कि हमारी जाती का नेता कहां बैठा है टोर्च लागा के दूनता है उसी तरह आपके नारों में बहुजन समास तलासता है कि हमारी हिस्सेदारी नारों में है या नहीं अफसोस के नहीं है उस इस्सेदारी को अपने नारों में लाना पड़ेगा ये बताना पड़ेगा कि पेरियार ललाई बौध बने थे और हमारे पूर्वस थे ये बताना पड़ेगा ये बताना पड़ेगा कि ये मेरठ महराज सिंग भारती की धरती है जो यहां से सांसद भी रहे, MLC भी रहे और अरजक संग के संस्ठापकों में से एक थे ये बताना पड़ेगा कि महाराज सिंग भारती जाट समास से आने वाले हो सांसद थे जनोंने सदन में, आज तक किसी सांसद नहीं बोला है ये बड़ा दिल करके बताना पड़ेगा, महाराज सिंग भारती ने सदन में बोला था कि मेरे मरने के बाद इस सदन में मौन न रखा जाए क्योंकि मैं आत्मा परमात्मा में वरोसा नहीं रखता महाराज सिंग भारती ने अपने उनके जो इस समय उनके नाती है मेरे मित्रह मनीज भारती जी वो कहके गये थे अपनी वसीयत में कि ना मुझे मेरे अस्थी कलसों को कहीं किया जाए और हाँ एक बात और कह गये थे कि मेरे नाम के आगे स्वरगी ना लगाया जाए ये जो डूल माइंडसेट एजेंडा है ना कि बुद्ध भी रखे रहेंगे सजाने के लिए कि हम बॉद्धिष्ट हो गए हैं अब अगल में देवी देउता भी चलते रहेंगे तो ये जो पॉपलर पॉलिटिक्स वाला एजेंडा है इसको खतम कर दीजिए मैं उनसे कहने नहीं जा रहा जो पाखंडी है उनसे मुझे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जो ये कह रहे हैं कि हम पाखंडी नहीं है वो तो कम से कम हातों से आइडेंटिकार्ड काड़ दो जो कह रहे हैं कि हम नहीं है मैं किसी के खिलाप नहीं बोल रहा हूँ तुम खुद कहने आयो कि हम भौजन हैं अगर भौजन हो अगर बावा साहब के अन्याई हो अगर समराटस हो के अन्याई हो तु गले से और हातों से आइडेंटिकार्ड खतम कर दो कितना तो किया जा सकता है और भौजन एजेंडे के तहत जब मंच से भासन देने आओ तो तुम्हारे भासन के 10 मिनट में कोई ये न समझ पाए कि किस जाती का है सबसे महत्पूर्ण बाद बता रहा हूँ होता ये है कि अगर मैं मंच से 10 मिनट में 5 बार संद गाड़े के का नाम ले रहा हूँ बनाने में इस समाज को बनाने में सब का योगदान है समझो भीया कब समझोगे ये बात कि हमें बड़ा दिल करके बहुजन एकता बनानी है ये समझना पढ़ेगा कि अपने घरों में क्रोस करना पढ़ेगा कनेक्शन घर के सामने घुसे और पहली तस्वीर देखते हुए किलियर हो गया कर पूरी ठाक और अच्छा नाई समाज का घर होगा ये चेंज करना पढ़ेगा अगर अपने अपने घरों में अपनी अपनी जाती का महापरुष रखे हो तो इस कारकवों में याने से कोई फाइदा नहीं होगा बदल दो पाच्छे महापरुष ठांग लो और अपनी जिस कार से इस तरह के बहुजन सादियों में जा रहे हो मुझे कोई दिक्कत नहीं बहुजन एक्था के कारकवों में अगर जा रहे हो और तुम्हारी गाली में पास सीट में पाचो तुम्हारी जाती के बैठे तो तुम बहुज़नेक्ता के दुस्मन हो कोई इसमें मुझे दोराय नहीं और अगर अगर तुम्हारी भावनाय तब जागरिक होती है कि आज मेरे महापुरुस मेरे जाती की महापुरुस की जैनती है तब मेरी भुजाय फळफळाने लगी कि अरे कहीं जैनती नहीं मन रही तो तुम भाउजा नेटा के दुस्मन हो समय के साथ बदलना पड़ेगा जो पहले फेज का जागरूख है पहले फेज का मान लिया के जाती के नाम पे तुम जागरूख हुए हो लेकिन कब तक एक साल छूट देदी जाती के नाम पे जागरूख रहो दो साल छूट देदी तीन साल छूट देदी अरे जो 20-25 साल से अमबेट करवाज जगदेव बाबू और रामसुरू बर्मा की बात कर रहे तुम तो बदल जाओ तब तो एक साल वाले को बताओगे कि तुम चेंज हो जाओ 25 बताईए OBC तो मुर्थ था तो जो होस्यार थे जो 30 साल पहले बाबाग साब को समझ गए थे वो खतीक में ट्रांसंपर क्यों नहीं कर पाए अमबेट करवाज वो पासियों में ट्रांसपर क्यों नहीं कर पाए हमारी गलती हम तो मुर्थ है हम तो कावड हो रहे हैं मेरे जैसे व्यक्ति को भी RSS ट्राई करती है मेरे जैसे व्यक्ति को जो सब कुछ इसपश्ट है के बल गूगल पे नाम डालिए नीरज भाई पटेल सब कुछ इसपश्ट हो जाएगा कि क्या हूं मेरे जैसे व्यक्ति को RSS ट्राई करती है और आप अपने घर के बगल के व्यक्ति को ट् मैं हजारों अम्बेट करवादी तयार कर सकता हूँ मेरा चेलेंज है यह और ये कारकम इस बात का गवा है इस सूखी धर्ती पर ये क्रांती की धर्ती हुआ करती थी लेकिन अब ये कहा जाने लगाता कि पस्ची मुक्तर प्रदेश में लोगों के पेट भरे हुए हैं जमीने काफी ठीक ठाक हैं दिल्ली से सटा हुआ है तो यहां के लोग बहुजन मुमेंट नहीं समझते सोचिए कि एक व्यक्ती अभी कुछ दिन पहले लखनव में कारकम करने के बाद तीन महीने से यहीं डेरा डाल दिया तो भंते सुमित रतन जैसा एक व्यक्ती सीमे संजादनों के साथ इतना बड़ा हयुजन कर सकता है तो आप तो यहीं के हो आप क्या नहीं कर सकते हैं तो भंते जी को अगली बार अभी आप आप दूसरे जगे का व्यक्ती आपको बुलाया आए हम कारकम करेंगे आपके पूरोजों पर अगली बार आप कारकम करिएगा और इनको हुए हैं एक और समस्या है सामाजिक संग्ठनों के साथ हम ही है कि मेरा अन्रोध यह है कि जितने भी सामाजिक संग्ठन के पुरोधा आए वो यह सोचे कि हम भी हैं कि बहुत सारे लोग देश में अच्छा काम कर रहे हैं बहुत सारे लोग बहुत लोग मंच पर अच्छे वक okay very good कोई सामाजिक परिवर्तन के काम कर रहा है कोई बुद्धिस्म के काम कर रहा है कोई अंबेठकर הא richtig की अर्जगाथ काम कर तरहे हमें एक बात समझनी है कि जब सामन्ति और मनूबादी आपस में खूब लड़ते हैं। लेकिन जब उनको आपके अधिकार छीनने होते हैं बहुजनों के और OVCSE के तब एक हो जाते हैं तो मैं आपसे यह अनरोध करने आया हूँ कि आपस में खूब जगड़ा कर लो नाली का, खड़नजा का सब खूब जड़गड़ा कर लो लेकिन जब मन सजा हो जातीवार जनगरना को लेकर जब मन सजा हो प्रमोशन में रिजर्वेशन को लेकर जब मन सजा हो स्कूलों के लिए, विद्याले के लिए, आरक्षण के लिए तो भले ही तुम्हारा बिरोधी कारकम कर रहा हो चुप चाप जाकर के बैढ़ जाओ मुद्दे पर बैढ़ जाओ, मुद्दे पर सपोर्ट कर दो, बाकि फिल लड़ो कह दो भाई, तुम्हारे याँ खाना खाने नहीं आएंगे इतना बड़ा दिल हम नहीं दिखा सकते जो प्रेक्टिकल बात कर रहा हूँ लेकिन जब मुद्दो की बात आजाए तो उस भीड में बढ़ाने में शामिल हो जाओ और सामने वाला कहे भाई, जै मूलनिवासी कोई तकलीफ नहीं, जै मूलनिवासी नमो बुद्धाय, नमो बुद्धाय जै भीम, जै भीम जै फातिमा, जै फातिमा क्या दिक्कत है कि सामने वाला क्या कर रहा है, कोई जरूरी है कि हमारा संगठन, हमारा बैनर हमारा नारा, तभी ये देश बावा साहब का या बुद्धिश्ट देश बनेगा एजेंडा ये होना चाहिए कि तुम कुछ भी सामने से बोलोगे जो हमारी बहुज़न एकता में सरीख होगा, हम वो इस तरफ से बोल देंगे बस, नफरत वाला भृक्ती तान करके दूसरे को चढ़ाने वाला, संपरदायक ताकत को बढ़ाने वाला जज़ा श्रीराम नहीं करेंगे इतना तो थोड़ी सी एनरजी इस तरफ को आ रही थी तो एक चीज़ याद आ गई जैसे 22 प्रतिग्याओं की बात हुई तो मैं सिंपिल सब्दों में पूछना चाहता हूँ कि भारत का सम्मिधान धर्म निर पेक्षिता की बात करता है उसका मतलब यह है कि किसी को सिवलिंग में भरोसा है तुमारी एक्षा कोई दिक्कत नहीं हमें किसी को मस्जिद में भरोसा है किसी को क्रिश्यानिटिम भरोसा है कोई दिक्कत नहीं किसी को बुद्दिन्द में भरोसा है वही भारत का सम्मिधान हमारे जैसे लोगों को यह इजाज़त देता है कि इसमें तकलीफ कहा है कि हम कह रहे हैं कि मैं ब्रह्मा पिश्णु महेज को इस और नहीं मानता नहीं मानता तो नहीं मानता यार जबरदस्ति बनवा लोगे क्या यह तो हमारे व्यक्तिगत बिसे है ना यह यह तो हमारे निजी बिसे है कि हम नहीं मा का अर्थ हम लोगों को भी लागू करते हुए कहना है कि सामंती है मनुवादी और चुटियाधारी यह सब ताड़न के अधिकारी ताड़न का अर्थ क्या है तो बस हम सिख्षा की बात कर रहे हैं समयधानिक लोग हैं तो सिख्षा देना जरूरी है कि नहीं तुम हमको क्यों होगे तुम हमसे बदले में भी लोग इनी सब्दों के साथ बात खतम करता हूं नाक छोटी कर लीजिए दिल बढ़ा कर लीजिए मुद्दों पर एक जुट हो जाईए यूनिटी को बढ़ाने के लिए क्रौक सनसन करिए अंतर जाती बिवा करिए जिस तरीके से सिवाजी क कि मा जीजावाई और उनके पिता साजी बोसले का अंतर जाती बिवा हुआ था तो सिवाजी जैसी संतान पदा हुई थी तो अगर अंतर जाती बिवाद करोगे बहुजा नेत्ता बनेगी और परंपरतापी शंतान भी जन मिलेगी अपनी अंतिम सब्दों के साथ बात खतम करूंगा बंते जी के सब्द चुराते हुए उनके मूँ से बोल देता है अपने मूँ से बोल रहा हूं उनके सब्द कि अभी तो परिंदे शुमार करना है फिर हम बताएंगे कि किस किस पे बार करना है अभी तो परिंदे शुमार करना है जे विज्ञान, जे समिधान, नमो बुद्धाय, जे भीन, जे अर्जक, इनकलाब जुन्दाबाद, उल्गुलान जुन्दाबाद